नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। JRF Hindi 2021 की तैयारियों के अंतर्गत हम इकाई चार पढ़ रहे हैं, वैचारिक पृष्ठभूमि, जिसमें हमने इससे पहले Bhartiya navajagaran के बारे में पढ़ लिया था और Bhartiya navajagaran स्वाधीनता आंदोलन की पृष्ठभूमि, इससे इसके रिगार्डिंग जो हमारा पहला लेक्चर हो गया है। इससे पहले ही अगर आपने अभी तक वो वाला लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आप इकाई चार के नाम से जो हमारी प्लेलिस्ट बनी है उसको देख सकते हैं। और यहाँ से लगभग हमने दस प्रश्न जो है discuss कर लिए थे अपने पहले वाले लेक्चर में, जिसमें हमने प्रमुख चीज़ों को discuss किया था। आज हम इसका जो सेकंड पार्ट है वो लेके आए हैं, जिसमें हम Hindi navajagaran के बारे में बात करेंगे। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की, और सबसे पहले हम जान लेते हैं Hindi navajagaran के बारे में। यहाँ पर देखिए, सबसे पहले लिखा गया है Hindi navajagaran से अभिप्राय भारत के हिंदी प्रदेशों में आए सांस्कृतिक, सामाजिक और राजनीतिक जागरण से है। तो देखिए, Hindi navajagaran, Hindi navajagaran नाम से ही पता चल रहा है कि किसी भाषा या किसी विशेष चीज़ के जागरण की बात कही गई है। और Hindi navajagaran से अभिप्राय है भारत के जो हिंदी प्रदेश हैं वहाँ पर जो आपके सांस्कृतिक, सामाजिक और राजनीतिक जो बदलाव हैं या फिर जो जागृति है, वही क्या है आपका Hindi navajagaran कहलाता है। Hindi navajagaran का आरंभ सन अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम से माना जाता है। तो ये चीज़ अपने आप में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि Hindi navajagaran का जो आरंभ कब से माना जाता है, ये अठारह सौ सत्तावन के जो प्रथम स्वतंत्रता संग्राम या जिसको महाविद्रोह के नाम से भी जाना जाता है, वहाँ से ही इसका आरंभ माना जाता है। यह है नवजागरण, ठीक है। तो एक था आपका लोक जागरण, जो जिसको भक्तिकाल को कहा गया था, ठीक है, जो सामंती व्यवस्था के जो खिलाफ था, ठीक है। तो ये था आपका लोक जागरण। यहाँ पर जो बात कर रहे हैं हम वो है Hindi navajagaran की या पुनर्जागरण की, जो नए तरीके से जो जागृति थी अलग तरीके से, ठीक है। तो ये जो आप देखेंगे कि ये जो नवजागरण है ये आपका लोक जागरण ना होकर क्या है, साम्राज्यवाद के जो खिलाफ एक आवाज़ है, उसके प्रति जो जागृति है वही आपका नवजागरण है। Hindi navajagaran को मेनली कितने भागों में देखा जाता है, ये तीन चरणों में इसको हम देखते हैं। तो सबसे पहला जो चरण माना जाता है ये अठारह सौ सत्तावन का संग्राम जिसको कहा गया है उस संदर्भ में, और दूसरा जो आपका भारतेंदु हरिश्चंद्र है उनके जन्म से लेकर के भारतेंदु युग तक को जो माना जाता है, लगभग आपका अठारह सौ सत्तावन से लेकर के आप मान के चलिए कि जब तक भारतेंदु जी जिंदा रहे अठारह सौ पचासी के आसपास तक, तब तक इसको इसका जो दूसरा चरण माना जाता है। अगर हम बात करें तीसरे चरण की तो देखिए ये महावीर प्रसाद द्विवेदी और जो सरस्वती पत्रिका है तो इनका भी बहुत ज़्यादा अहम भूमिका इसमें रही है। और ये जो तीसरा चरण माना जाता है ये किसने माना है, रामविलास शर्मा जी ने इन, इन ये माना है, ठीक है, कि नवजागरण के जो तीसरे दौर के रूप में डॉक्टर रामविलास शर्मा ने द्विवेदी जी और उनके सहयोगियों के जो विचारों का इसमें वर्णन इन्होंने किया है। तो ये जो तीन चरण हैं जो प्रमुख हैं Hindi navajagaran से संबंधित, ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। हो सकता है आपको Hindi navajagaran के संबंध में ये चीज़ें पूछी जाए कि Hindi navajagaran का आरंभ कब से माना जाता है, तो प्रथम स्वतंत्रता संग्राम से माना जाता है और इसके तीन चरण हैं। ठीक है, तो ये था आपका Hindi navajagaran. अब हम देख लेते हैं कि Hindi navajagaran के जो प्रेरक तत्व हैं कि किन किन चीज़ों से प्रेरणा मिली नवीन जागृति के लिए या पुनरुत्थान के लिए या पुनर्जागरण के लिए, कौन कौन से ऐसे तत्व हैं जो प्रेरक हैं और जिनकी वजह से नवजागरण को का आविर्भाव माना जाता है। तो देखिए, सबसे पहली चीज़ इसमें महावीर प्रसाद द्विवेदी और उनकी जो सरस्वती पत्रिका है इसको ही लिया जाता है, क्योंकि जो महावीर प्रसाद द्विवेदी थे उनका मानना यही था कि जो आपके समाचार पत्र हैं, चाहे पुस्तकें होंगी चाहे पत्रिकाएं होंगी, वो सब क्या करते हैं, पूरे राष्ट्र को उनसे प्रेरणा मिलती है। ठीक है, और वो चाहते थे कि सारा राष्ट्र उनसे क्या ले, प्रेरणा ले, और इसलिए बहुत से जो प्रेरक तत्वों ने आप देखते हैं कि Hindi navajagaran हेतु जो सरस्वती पत्रिका था उसको साधन बनाया जाता है। ठीक है, तो ये जो भारतेंदु सॉरी आपकी जो महावीर प्रसाद द्विवेदी और सरस्वती पत्रिका है ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका इसमें निभा निभाते हैं। ठीक है, आपका जो Hindi navajagaran है देखिए उसको जो किसके साथ जोड़ा जाता है, राष्ट्रीयता के साथ जोड़ा जाता है। ये चीज़ यहाँ पर आपने याद रखनी है कि आपका जो Hindi navajagaran है ये किसके साथ है, राष्ट्रीयता के साथ इसको जोड़ा जाता है। चाहे आपके भारतेंदु हरिश्चंद्र हो या फिर आपके द्विवेदी जी हो, जो महावीर प्रसाद द्विवेदी हुए हैं, उनकी जो रचनाएं हैं उन पर जो आपका उस वक्त की जो परिस्थितियां थी उनका प्रभाव स्पष्ट झलकता है उनकी रचनाओं में। ठीक है, तो वे राष्ट्रीयता की भावना से ओतप्रोत उनकी रचनाएं मानी जाती हैं। ठीक है, तो सरस्वती पत्रिका में जो भारत के अतिरिक्त जो हम देखते हैं कि बाहर के जो दूसरे देशों की नवजागरण की बात जो है महावीर प्रसाद द्विवेदी ने उठाई है, चाहे आपका चीन हो, फिलीपीन हो गया या फिर आपका जापान हो गया। तो यहाँ से जो जैसे मैंने दूसरे देशों के जागरण की बात कही है, तो जो महावीर प्रसाद द्विवेदी हुए हैं देखिए उन्होंने किसका उदाहरण लिया है, जापान का उन्होंने उदाहरण हमारे समक्ष रखा है। तो ये प्रश्न यहाँ से बन सकता है कि आपके जो महावीर प्रसाद द्विवेदी हुए हैं इन्होंने नवजागरण के लिए किस देश का उदाहरण स्वरूप सबके समक्ष रखा है। तो ये है जापान। तो जापान को उदाहरण स्वरूप ये सामने रखते हुए कहते हैं कि किस प्रकार जापान ने ब्रिटिश उपनिवेश हुए बिना ही प्रगति की है। तो ये आपने याद रखना है कि जापान का इन्होंने क्या दिया है, उदाहरण प्रस्तुत किया हुआ है महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने। ठीक है, तो ये तो था महावीर प्रसाद द्विवेदी और सरस्वती पत्रिका। अब जो दूसरी चीज़ महत्वपूर्ण है देखिए इसमें प्रेरक तत्वों में, वो है अंग्रेज़ों का भारत में आगमन। तो ये चीज़ भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि एक चीज़ तो ठीक है कि हम पाश्चात्य संस्कृति के खिलाफ क्या कर रहे थे, उसी संस्कृति के खिलाफ हम लड़ रहे थे, लेकिन इस चीज़ से भी डिनाई नहीं किया जा सकता कि जो आपके पाश्चात्य जो पाश्चात्य जो संस्कृति रही है या पाश्चात्य या जो आपका अंग्रेज़ हैं उनके यहाँ पर आने से यहाँ पर शिक्षा का प्रसार हुआ। ठीक है, ये आगे हम विस्तार से इसको पढ़ेंगे कि अठारह सौ में जो आपके लॉर्ड वेल्सली हुए थे उन्होंने आपको यहाँ पर फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की और वहाँ पर हिंदी भाषा के साथ साथ जो आपकी पाश्चात्य शिक्षा भी यहाँ पर दी जाने लगी थी, अंग्रेजी की शिक्षा भी दी जाने लगी थी, और जिससे यहाँ का जो शिक्षित वर्ग था वो बाहर के देशों से, उनके नवजागरण से, उनके संघर्षों से अवगत हुआ, है ना। तो इसका भी एक बहुत ज़्यादा अहम रोल रहा है किसमें, नवजागरण में। अपने आप में ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। और यहाँ से एक चीज़ आपने ये याद रखनी है कि जो डॉक्टर रामविलास शर्मा हुए हैं, इन्होंने हिंदी नवजागरण में अंग्रेजी ज्ञान और जो आपकी पश्चिमी ज्ञान है उसका उल्लेखनीय भूमिका नहीं मानी है। ये मानते हैं कि जो आपका नवजागरण है उसमें जो आपके पश्चिमी सभ्यता है या पश्चिमी जो साहित्य है उसका कोई भी उसमें योगदान वो नहीं मानते हैं। इस चीज़ को आपने याद रख लेना है। हालांकि कहीं पर थोड़ी सी चीज़ उन्होंने कही है कि आपका जो प्रभाव है वो देखने को मिले मिलते हैं, लेकिन संपूर्णता इन्होंने नहीं माना कि अंग्रेज़ों के भारत आगमन से आपका नवजागरण हुआ या फिर आपका जो अंग्रेजी शिक्षा है उसके वजह से यहाँ पर बदलाव हुआ है या नवजागरण हुआ है। इस चीज़ को ये नहीं मानते हैं रामविलास शर्मा, ये चीज़ याद रखनी है। नेक्स्ट देखिए पाश्चात्य विद्वानों का अनुवाद कार्य। तो देखिए बहुत सारे आप देखते हैं, भारतेंदु ने भी बहुत सारे ऐसे नाटक हैं जिन्होंने अलग अलग नाटकों को अनुवादित किया है, ठीक है। और भी जो अनुवाद हुए हैं उसकी वजह से भी नवजागरण को प्रेरणा मिली है, ठीक है। तो अनुवाद कार्य ने भी बहुत ज़्यादा भूमिका अदा इसमें की है नवजागरण में, तो ये भी एक प्रेरक तत्व माना जाता है। इसके अलावा सुधारवादी आंदोलन, और सुधारवादी आंदोलन हम जब पहले वाला लेक्चर Bhartiya navajagaran के संबंध में कर रहे थे वहाँ पर हमने विस्तार से ये चीज़ देख ली थी कि जो प्रमुख सुधारवादी आंदोलन होते रहे हैं, समय समय पर हुए, और उसकी वजह से ही आप जो है राष्ट्रीय नवजागरण या हिंदी नवजागरण तक पहुंच पाए हैं, और उन्होंने भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण योगदान दिया है, चाहे ज्योतिबा फुले हो, चाहे सावित्रीबाई फुले हो, चाहे आपके ईश्वर चंद्र विद्यासागर हो, राजा राम मोहन राय रहे हों, इन सब ने कहीं ना कहीं अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया है और अनेक सुधारवादी आंदोलन इन्होंने चलाए हैं जिसकी वजह से हिंदी नवजागरण को प्रेरणा मिली है। तो ये थे इसके प्रमुख महत्वपूर्ण जो आपके प्रेरक तत्व हैं। हो सकता है इनके संबंध में पूछा जाए। एक चीज़ आपने याद रखनी है, महावीर प्रसाद द्विवेदी ने जापान को माना है और श्री रामविलास शर्मा ने क्या माना है कि अंग्रेजी ज्ञान का इसमें प्रभाव नहीं रहा है, ठीक है। पाश्चात्य अनुवाद का कार्य हुआ है और सुधारवादी आंदोलन इसमें रहे हैं। चलिए आगे हम देख लेते हैं इसके पश्चात हिंदी नवजागरण में। तो देखिए हिंदी में आधुनिकता और पुनर्जागरण के प्रवर्तक और पितामह भारतेंदु हरिश्चंद्र को माना जाता है। तो ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण बात है कि हिंदी में आधुनिकता और पुनर्जागरण के प्रवर्तक किसको माना जाता है, ये भारतेंदु हरिश्चंद्र को माना जाता है। ये चीज़ भी हम पहले पढ़ चुके थे। यहाँ पर एक चीज़ और है देखिए कि हिंदी साहित्य में अगर हम बात करें कि आधुनिक काल, तो देखिए अठारह सौ सत्तावन के आसपास की हम बात कर रहे हैं ना, तो अठारह सौ सत्तावन के पश्चात ही हिंदी साहित्य में जो है आधुनिक काल के नाम से जाना जाता है। और ये आधुनिक काल नाम किसने दिया है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं कि किसने ये दिया है। बहुत ही सिंपल और साधारण सा प्रश्न है, कई बार इसको परीक्षा में पूछा जाता है, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। यहाँ पर हिंदी में आधुनिकता और पुनर्जागरण के प्रवर्तक पितामह भारतेंदु हरिश्चंद्र को माना जाता है, ये चीज़ क्लियर है। नवजागरण नामक अवधारणा को व्यवस्थित आकार देने का श्रेय रामविलास शर्मा को जाता है। तो ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण चीज़ है। यहाँ देखिए कि सबसे पहले इसके प्रवर्तक किसको माना जाता है, भारतेंदु हरिश्चंद्र को माना जाता है। लेकिन इस अवधारणा को, जो नवजागरण की अवधारणा थी, उसको व्यवस्थित आकार देने का श्रेय किसको जा, जाता है, ये जाता है रामविलास शर्मा जी को। तो जो आपके रामविलास शर्मा हुए हैं, देखिए इन्होंने क्या माना है, ये कहते हैं कि जो भारत है वो एक बहुजातीय राष्ट्र में एक जाति हिंदी भी है और इसके मजबूत हुए बिना बहुजातीय राष्ट्रीयता सुदृढ़ नहीं हो सकती। तो ये चीज़ इन्होंने किसके संबंध में कही थी, नवजागरण के संबंध में कही थी, और इन्होंने हिंदी जाति की बात इसमें कही हुई है। ठीक है, तो ये कोटेशन रामविलास शर्मा जी की है, ये भी इस संबंध में पूछी जा सकती है, तो इसलिए आपने इसको भी याद रखना है। एक और महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि अगर आप चाहते हैं कि जो चीज़ मैं आपको यहाँ पर पढ़ा रहा हूँ इसका पीडीएफ आपको चाहिए होगा तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा और इसके साथ ही साथ टेलीग्राम ग्रुप में हम क्विज के जरिए भी बहुत सारे प्रश्न कवर अप करते रहते हैं। जो चीज़ें हमसे यहाँ से छूट जाती हैं उनको वहाँ पर हम क्विज के माध्यम से आप लोगों तक पहुँचाते रहते हैं। तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए जो लिंक के ज़रिए हमारे ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं। चलिए आगे अब हम देख लेते हैं इसके पश्चात कि जो रामविलास शर्मा हुए हैं इन्होंने Hindi navajagaran या आधुनिक काल को दो भागों में बांटा है। एक चीज़ आपने याद रखना है कि जब हम Hindi navajagaran की बात करते हैं तो रामविलास शर्मा का नाम जो है प्रमुखता से ही लिया जाता है, क्योंकि Hindi navajagaran के ऊपर हमने पहले वाले लेक्चर में भी पढ़ा था कि इन्होंने एक पूरी आलोचनात्मक इनकी कृति रही है और वो कौन सी है ये भी आपको पता होना चाहिए। यहाँ पर मैं आपको एक बार फिर से उस चीज़ को रिपीट नहीं करने वाला हूँ। तो रामविलास शर्मा क्या कहते हैं, इन्होंने आधुनिक काल या जो नवजागरण है इसको दो भागों में विभाजित किया है। तो पहला इन्होंने माना है इसको लोक जागरण या जिसको कहते हैं भक्ति काल, जिसकी बात हम पहले भी कर चुके थे। ठीक है, तो लोक जागरण ये कहते हैं भक्ति काल को। तो देखिए इस संबंध में इन्होंने क्या कहा कि भारतेंदु हरिश्चंद्र से जो नवजागरण शुरू होता है वह नई परिस्थितियों में पुराने लोक जागरण का ही विकास है। तो ये मानते हैं कि जो बाद वाला जो नवजागरण आया वो क्या है, वो आपका जो जो पुरानी जो नई परिस्थितियों में पुराने लोक जागरण का ही वो विकास है कि जो पहले लोक जागरण हो गया था उसी का जो विकसित रूप है वो क्या है आपका लोक जागरण या भक्त आपका नवजागरण है। ठीक है, दूसरी जो नवजागरण है देखिए Hindi navajagaran या आधुनिक काल इस, इसको इन्होंने माना है। तो ये दो भाग इन्होंने किए हुए हैं। इस चीज़ के बारे में प्रश्न पूछा जा सकता है कि कितने भागों में इन्होंने नवजागरण या अपने आधुनिक काल को बांटा है। रामविलास शर्मा जी ने दो नाम दो भागों में, और ये दो भाग कौन कौन से हैं ये चीज़ भी आपने याद रखनी है। इसके पश्चात यहाँ पर देखिए एक महत्वपूर्ण चीज़ यहाँ पर लिखी गई है कि अठारह सौ सत्तावन का जो स्वाधीनता संग्राम है मुख्यतः हिंदी प्रदेश में लड़ा गया, इसलिए इसे Hindi navajagaran कहा गया।
तो सबसे पहले तो हमने देखा कि बंगाल में ये माना जाता है कि सबसे पहले आपको नवजागरण का आविर्भाव हुआ। लेकिन यहाँ पर देखिए दूसरी चीज़ ये है कि हिंदी प्रदेश में इसको लड़ा गया और इसलिए इसे हिंदी नवजागरण कहा गया। यह संग्राम हिंदुओं और मुसलमानों ने मिलकर लड़ा था। यह संग्राम हमारा जातीय संग्राम है और भारत का पहला स्वाधीनता संग्राम भी है। तो देखिए हिंदी नवजागरण की बात है फिर से एक बार कि आपका जो हिंदी नवजागरण है ये राष्ट्रीयता या राष्ट्रीय की देश प्रेम की भावना से ओतप्रोत माना जाता है, ठीक है, और इसका संबंध इसी से ही माना जाता है, इसीलिए इसको कहा गया कि ये हमारा पहला स्वाधीनता संग्राम भी है, ठीक है। तो ये कुछ एक महत्वपूर्ण चीज़ें हैं जिनके संबंध में आपको थोड़ी सी जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। अब है देखिए आगे कि जो आपका हिंदी नवजागरण है इस संबंध में बहुत सारी चीज़ें ऐसी भी होंगी कि कुछ एक समस्याएँ हर जगह रहती ही हैं और उस वक्त भी कुछ ना कुछ हिंदी नवजागरण के समक्ष समस्याएँ थी, जो जो महत्वपूर्ण थी वो यहाँ पर आपके बीच में मैंने रख दी हैं। सबसे महत्वपूर्ण चीज़ इसमें एक ही थी कि इसमें संकुचित सांप्रदायिकता देखने को मिलती है। तो देखिए संकुचित सांप्रदायिकता से क्या मतलब था कि आपका जो इसमें मेन जो सेंटर में किस चीज़ को माना जाता है कि हिंदी और हिंदू को ही इसमें रखा गया, और जिस वजह से आप देखते हैं कि हिंदी और उर्दू भाषा के बीच में एक विवाद खड़ा हो गया था और यही हिंदी उर्दू विवाद बाद में हिंदू मुस्लिम विवाद के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो इसलिए इसको माना जाता है कि सबसे बड़ी इसकी जो समस्या है वो आपकी कौन सी है, संकुचित सांप्रदायिकता की समस्या को माना जाता है। तो इस संबंध में डॉक्टर नामवर सिंह की जो एक कोटेशन है बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिए, हिंदी प्रदेश के नवजागरण के सम्मुख या बहुत गंभीर प्रश्न है, तो या की जगह यह होगा यहाँ पर कि यहाँ का नवजागरण हिंदू मुस्लिम दो धाराओं में विभक्त हो गया है ना, कि ये सबसे बड़ी समस्या ये मानते हैं कि ये दो धाराओं में हिंदू और मुस्लिम में बंट गया जब हिंदी और उर्दू का विवाद चला। यह प्रश्न इसलिए भी गंभीर है कि बंगाल का नवजागरण इस, इस प्रकार विभक्त नहीं हुआ। तो देखिए हमने बात की कि हिंदी जो क्षेत्र हैं उन्हों उनमें ही इस जागरण की प्र, प्र, ये आविर्भाव माना और इसलिए इसको हिंदी नवजागरण कहा गया। लेकिन हमने पहले बात कही कि पहले पहल कहाँ पर आया था, बंगाल में आया था, वहाँ पर ऐसी कोई चीज़ नहीं हुई और इस प्रकार ये वहाँ पर विभक्त नहीं हुआ। और आश्चर्य की बात यह है कि हिंदी प्रदेश का नवजागरण धर्म, इतिहास, भाषा सभी स्तरों पर दो टुकड़ों में बंट गया। तो ये इसकी सबसे बड़ी समस्या मानी जाती है कि हिंदी प्रदेश में इसको अलग-अलग तरीके से इसमें, इसमें विखंडन हो गया, इसका टुकड़े-टुकड़े हो गए, ठीक है। तो ये कोटेशन आपने याद रखनी है, डॉक्टर नामवर सिंह की है। इसके अलावा आप देखेंगे कि आधुनिक काल या जो पुनर्जागरण है या फिर आपका नवजागरण है, इसके संबंध में गोविंद पांडे और सरस्वती पांडे की पुस्तक में कुछ एक कोटेशंस दी हैं, वहाँ से भी आप उठा सकते हैं।
तो यहाँ पर मैंने मेनली जो जो चीज़ें थी वो आपके बीच में रख दी हैं। लास्ट देखिए कि हिंदी और उर्दू विवाद ने न केवल भाषा में खाइयाँ पैदा की बल्कि भाषा की समस्या को धर्म से जोड़कर सांप्रदायिकता को बढ़ाया है। तो मेन जो समस्या यहाँ पर मानी जाती है वो किस चीज़ की समस्या है, ये आपकी सिर्फ और सिर्फ जो संकुचित सांप्रदायिकता रही है उसकी ही समस्या को माना जाता है। तो ये चीज़ आपने यहाँ से याद रख लेनी है कि ये चीज़ें इसमें बहुत ज़्यादा हुई हैं। अब एक चीज़ तो यह है कि जब इतनी समस्याएं थी तो क्या नवजागरण माना जाता है कि वो पूर्ण था या नहीं था। लेकिन देखिए बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं कि कुछ ना कुछ जहाँ पर अच्छाइयाँ रहती हैं वहाँ पर बुराइयाँ भी रहती हैं। और आपका जो हिंदी उर्दू जो विवाद है वो भले ही रहा हो, लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारे आपके जो विद्वान हैं उन्होंने उर्दू से भी रचनाएं रची, लेकिन प्रमुखता यहाँ पर हिंदी को ही मिली। और यही इसकी सबसे बड़ी कमज़ोरी मानी जाती है कि उर्दू वाले इस चीज़ से थोड़ा सा नाराज़ हो गए थे। लेकिन आपके जो भारतेंदु हरिश्चंद्र हुए देखिए उन्होंने रसा उपनाम जो उनका उर्दू का नाम है उससे लिख कर इन्होंने क्या किया, एक बार फिर से वही तारतम्य बिठाने की कोशिश की थी, लेकिन कहीं ना कहीं वो इस चीज़ में थोड़े से पीछे रह गए। तो ये इसकी एक समस्या मानी जाती है। ठीक है, तो ये था आपका Hindi navajagaran कि Hindi navajagaran से रिलेटेड जो जो महत्वपूर्ण और संक्षिप्तता के साथ मैंने तथ्य आपके बीच में रखे हैं कि कौन कौन सी चीज़ें हैं, यहाँ से हो सकता है आपको कुछ चीज़ें पूछ ली जाएं। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। अगर आपको लगता है कि इस वाले लेक्चर में मुझसे कुछ गलती हो गई हो या कुछ और चीज़ें हैं जिनको बताया जा सकता था, तो आप वो भी कमेंट सेक्शन में जाकर हमारे साथ साझा कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप में इंडिविजुअली मुझसे आप कांटेक्ट कर सकते हैं टेलीग्राम में भी कि ये चीज़ इस तरीके से है। तो हम कोशिश करेंगे कि आगे आने वाले लेक्चर्स में बहुत ज़्यादा सुधार उसमें किया जाए। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।